हेलो दोस्तों टैली के इस वीडियो में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है और ये वीडियो में अपने UAE दर्सकों के लिए बना रहा हूं जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं अगर किसी टूरिस्ट को हम लोग सेल करते हैं तो उसका इंट्री किस प्रकार से करे Saar ATM तो चलिए सब्से पहले a company create कर लेते हैं यहां पर जो भी नाम होगा वो दे दिजेगा आप का कि उसके बाद यहां से आप का कंट्री यहां से जो इम्रीत है वो यहां से ले लिजेगा मैं यहां पर अबो दुबई ले ले रहा हूं उसके बाद यहां पर जो आपका 15 नंबर है आपका वो दे दीजेगा जो कि 15 डिजीट का होता है फिर यह मंतली यह क्वाटरली जो देना है जैसे आप रिटेन फाइल करते हैं इसको दे दीजेगा उसके बाद में फिर इसको accept कर लिजेगा यह आपका company create हो गया उसके बाद मैं आपको direct लेके चलता हूं sale voucher में sale voucher के लिए देखिए हम लोग को जाना पड़ता है accounting voucher में उसके बाद में फिर हम f8 प्रेस करेंगे तो sale voucher आएगा यहां पर आपका party ना जानता है यहां पर हम लोग cash ले लेंगे ठीक है और उसके बाद buyer में यहां पर जो बंदा है बंदा का नाम लिख दीजेगा जो भी party है उसका नाम लिख दीजेगा ठीक है उसके बाद इंटर मारते वे आगे जाएगा और इसको आप consumer हिसाब से हम लोग sale कर रहे हैं तो वह यहां पर हम लोग overseas supply कर रहे हैं ठीक है यहां पर हम लोग alt c करेंगे और यहां पर हम लोग sale का laser बना लेंगे sale account इंटर मारते वे हम लोग आगे जाएंगे और फिर यहां पर जो item हम लोग sale कर रहे है वो item का नाम दे देंगे यहां पर उसके बाद alt c करेंगे यहां पर उसका unit देंगे हम लोग फिर इंटर मारते हुए इसको accept कर लेंगे मानली जी की 100 पीस हम लोग बेच रहे थे और एक पीस का दाम आपका 1.500 रुपया है या जो भी amount राएगा वो आप दे दीजेगा उसके बाद में फिर यहां पर हम लोग एक वैट का laser बनाएंगे जिससे हम duties and taxes में डालेंगे उसके बाद यहां से हम लोग बैट select करेंगे और यहां पर देखे बैट calculate हो गया उसके बाद में फिर इंटर मारते हुए देखे यहां पर provide बैट detail यह होगा इस option को आप yes करिएगा तो यह आप से पूछेगा is overseas tourist तो यहां पर आपको yes करना होगा और उसके बाद में इसको आप accept कर लीजेगा तो इस प्रकार से हम इस entry को pass कर सकते हैं और जब इसका हम printout निकालेंगे तो मैं आपको print preview दिखाता हूँ alt p दबाईएगा और alt p दबाने के बाद में यहां पर with preview वाला option आएगा उसको आप yes क्लिक कर दिजेगा अतना preview देखना है तो otherwise आप direct printout निकालना चाहते हैं तो आप बस alt p दबा के इंटर मार दिजेगा मैं preview दिखाना चाहता हूँ तो देखिए इस प्रकार से preview आएगा इसका जो invoice आएगा tax invoice जहां ओपर में लिखा हूँ आएगा overseas tourist ठीक है दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को like करिए share करिए और मेरे चैनल को subscribe करिए